जय शनी देग। प्रेभद करो कैसे हैं आप लोग आज आप सभी के समक्ष में प्रस्तत हुए हूँ। आपको ये बताने के लिए कि आप अपना मोबाइल नपर कैसे चेक करें कि वो आपके लिए भागिशाली है या नहीं है। आपके लिए good luck लेके आ रहा है या bad luck लेके आ रहा है। जो लोग चैनल पर नए हैं उन सभी को अपना introduction देती हूँ। मैं हूँ गुरु मारुक मनी हूँ। आप सभी की गुरु आपकी माँ आपकी गाइड। इस चैनल गुरु रजनी शुशी जी के माध्यम से आप सभी को कुछ ऐसे वीडियोस देने का मेरा प्रयास रहता है जहां आप छोटे-छोटे चेंज अपने जीवन में करके अपने जीवन में एक बड़ा बदलावना सकें। आपको मेहनत तो करते ही हैं लेकिन मेहनत के साथ अगर उसकी घृपा जुड़ जाए तो सोने पे सुखा करें। जीवन बदल जाएगा जीवन नचाने कितना भेतर हो जाएगा। तो वही घृपा कैसे प्राप्त करें। वही बताने के लिए आपके लिए छोटे छोटे वीडियोज बनाती हैं। तो फिर देर किस बात की चलिए शिरू करते हैं। मुबाइल आज की डेट में हमारे लिए बहुत जरूरी है। एक बार को खाने की बिना इनसान जीवित रह सकता है लेकिन मुबाइल की बिना चीना असंभव हो गया है। हर चीज तो मुबाइल से होती है। चाहे आपकी बैंकिंग हो, चाहे आज आपका वाटसैप हो, चाहे वीडियो कॉल हो यह दूसरे से संपर्थ करना हो। बिजनिस हो, इडव्यो हो, प्रेम हो, शादी हो, रिष्टे हो, रिष्टो की बात हो, हर चीज मुबाइल से ही जुड़े की है। और जब मुबाइल हमारे लिए इतना जरूरी एक मात्यम बन गया है, तो क्यों ना उसको भी देखा जाए, वो हमारे लिए भाकिशाली है या नहीं। तो आज वही बताऊंगे कि कैसे आप खुद ही उसको चेक कर सकते हैं, कि जो एक्जिस्टिंग आपका मुबाइल नमबर है, जो अभी आप उप्योग कर रहे हैं, वो आपके लिए कितना भाकिशाली है, भाकिशाली है भी या नहीं है, कहीं आपके दुरभागे को तो निर मंत्र नहीं दे रहा, यह चेक करेंगे और अगर नया मुबाइल नमबर खरीदना चाहते हैं, तो वो कैसा हो, वो कौने सा नमबर हो, जो आपके लिए जीवन भर भाकिशाली रहे हैं, अगर आप किसी आस्ट्रो लॉजर या न्यूमरो लॉजर के पास चाहते हैं, तो वो आप से कुछ अच्छी फीस वसूल करते हैं, लेकिन आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि कैसे स्वेम ही आप घर पे इसे चेक कर सकते हैं और बदलाव भी कर सकते हैं, यह एक थ्री स्टेप का प्रोसेसर है, यानि तीन इसमें चर्ण है, बहुत सिंपल है, बहुत सरल तिको यह समझ में आजाएं, सबसे पहले तो जो आपका existing mobile number है उसको लेजी, जैसे for example, मेरा mobile number है या हमारे मंदिर का mobile number है 9818144257, तो आपने यह सारी digits जो है, इन सभी को add कर लेना है, इनका sum total निकारना है, जैसे कि 9 plus 8 plus 1 plus 8 plus 1 plus 4 plus 4 plus 2 plus 5 plus 7, यह पूरा mobile number जोड़ लीजे, इसका sum total आजाएगा 49, अब 49 जो है, इस 49 को आपने फिर से total कर लेना, यानि 4 और 9, 4 और 9 को जोड़ेंगे तो 13 आएगा, 13 को भी दुबारा जोड़ लीजे, 3 और 1 को, यानि कि 4 आएगा, तो ऐसे total करते हुए, हमने इसका पूरा sum total न जब तक कि एक single digit, यानि कि एक अंक पर नहीं आजाता, अब इस mobile number का sum total है, वो आपने निकाल लिया, 4, इसको साइड में रख लीजे, एक और paper लीजे, उसके अंदर अपनी date of birth लिखिये, यह इसका second जरन है, इस प्रोसेस का, तो second जो आपने काम करना है, वो है आपनी date of birth ल 1980, तो आपने क्या करना, इसका भी sum total कर लेना है, जैसे 1, प्लस 3, प्लस 1, प्लस 0, प्लस 1, प्लस 9, प्लस 8, प्लस 0, यह पूरा sum total कर लीजे, उसका total आएगा 23, अब इस 2 और 3 को भी total कर लीजे, तो sum total आएगा आपका 5, तो यानि कि आपका जो life path number है, इसे जो हम date of birth को जू life path number, तो यह बहुत important एक number होता है, जब भी हम देखें, यह mobile number लेने जा रहे है, या कोई जरूरी काम करने जा रहे है, जहां numbers related है, जैसे मकान लेने जा रहे है, या आप गाड़ी लेने जा रहे है, तो इस number का बहुत ख्याल लखना होता है, यह आपका जो life path number निकला है, करें, फिर third step पे चलते हैं, एक और paper लीचे, उसके अंदर आप लिखिए आपका lucky number, अपनी राशी आपको मालूम होनी चाहिए, आप बात करेंगे हम लोग mean राशी की, अगर आपकी राशी मीन है, यानि कि 20 है, और आप अपना lucky mobile number सेलेक्ट करना चाहते है, तो एक तरीका तो मैंने आपको बता दिया, अपनी date of birth के हिसाब से दूसरा तरीका है अपनी lucky number को जानके, जुपिटर यानि की ब्रहसपती घ्रह आपका main ruling planet है, आपका भागेशाली घ्रह भी वही है, अधिपती घ्रह भी वही है, ruling lord हम इसे क्याते हैं, तो इसका जो lucky number होता है, वो होता ह तो या तो आप अपना mobile number अपने life path number के हिसाब से अपने भागेशाली घ्रह से देखें, अनिता आप तीन number के हिसाब से अपना mobile number सिलेक्ट करें, तो आपके लिए बहुत भागेशाली सेथ होगा, ऐसे match करेंगे, तो जो आपका number है वो आपके लिए बहुत lucky हो जाएगा, सा आथ ही कहना चाहूंगे, अगर वीडियो समझ नहीं आए, तो दोबारा देखिए, दिबारा देखिए वीडियो को आगे पिछे करके देख लेंगे, बहुत सानल भाशामें मैंने आपको समझाया है, और इस वीडियो को शेर जरूर करें, आपका कोई भी फ्रेंड हो, ग्र आपको एकी चीज़ सिखाती हूँ, मनुष्य धर्म, पर्मो धर्म, मनुष्य होके मनुष्य की सहता करना ही हमारा धर्म है, जब मैं आप लोगों की सहता करते हूँ, अपना पूरा जीवन आप लोगों की सहता के लिए आपकी परिशानियों को दूर करने के लिए लगाया ह कि मेरी भक्त, मेरी बच्चे उनके जीवन में अच्छा हुदा रहे, उनको कोई संकट ना सता है, तो बहुत सैटिस्वाक्शन मुझे मिलता है, बहुत अच्छा लगता है, मन को बहुत सुकून होता है, तो ऐसा ही सुकून आप भी अनुभव करेंगे, जब आप लोगों को करके उनके काम आएगे, और अगर अच्छा लगाओ वीडियो तो उसे लाइक सरूर खर दीजेगा, आज के लिए वीडियो को यही समाप्त करती हूँ, फिर से आप से मुलाकात करूंगी ऐसे ही किसी टॉपिक के साथ, जो आपका जीवन पलवर में बदल देगा, आप सभी को आशे वाते दिए, आप सभी के जीवन में सौभा के वर्था रहे, जैशरी दे में मेरा प्रब्लम सल्प हो गया, मैं घर में इतना परिसाम था, घर में जगड़ा, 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 और घर में में बीमाराद भर स्वती नहीं थी, बीमार से, जितना भी काम बनते-बनते रुकता था, अभी जब गुरुमा का रिंग पेनने का, एक कुछ बिमार ठीक हुए अब कोई प्रब्लाम ली है हर काम बन रहा है हम लोग इतना प्रब्लाम से एक दम अंदर में घुट-घुट के जीरा था वह सब कुछ बाहर निकालने के लिए हमको खुसियां देने के लिए आपका आशिरवात, आपका किरपा और इतना आपका पाउर हम सोच भी नहीं सकता था गुरुमा, कहीं दिखा लू तो इतना क्यों लगके, इतना भीड़ भड़का में बैटना, ओ हमरा बसकी बात नहीं था गुरुमा, इतना आपने हम घर में बैटे बैटे ही, आपने इतना हमारा काम और हमारा बिमार और जगड़े सब काम बनने के लिए आपने इतना पाउर दिखा दिया गुरुमा, आपका पाउर देखे में बहुत खुस हूं गुरुमा, और आपका किरपा और आशिरवात हरमेशा ऐसे बर्सा देना गुरुमा हमको इतना मिला की खुशी-खुशी मिला ये में सोच नहीं सकती थी नवस्ते जैसनी देव हमारे द्वारा बनाई गही और वीडियोस को यहाँ पर क्लिक करके आप देख देरें